पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा सत्विषा नक्षत्र में पूरे दिन और रात्री 9 बच कर 45 मिनट तक चलते रहेंगे तद पस्चाथ पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे आज के जन्मे जातक सुन्दर हिम्मती मजबूत है रहे वाले ठोस और महत्पूर निर्णे लेने में कुशल और दिढ़निस्चाई बने रहते हैं असपस्ट बोलने वाले स्वतंत्र और मौलिक निर्णे लेने वाले बैग्यानिक तथा तकनिकी कारियों में रूची रखने वाले पूरानी वस्तुओं तथा कलाकृतियों के प्रेमी आत्म विश्वासी और आति महत्वा कांशी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा राहू और सनी की इस्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज पूरे दिन कुम्ब रासी में ही चलते रहेंगे जिसके रासिस्वामी सनी देव हैं आज के चंद्रमा पर सनी की तीसरी द्रिष्टी और ब्रिहस्पति की पंचम द्रिष्टी पड़ती रहेगी मगर आज चंद्रमा राहु के नक्षत्र में पूरे समयकाल तक बने रहेंगे जिससे भ्रहम की स्थिती बनी रहेगी निर्णय लेने की छमता प्रभावित होगी मन में नकारात्मक विचारों का उतार चढ़ाव बना रहेगा किसी भी काम के प्रती संगर्ष की स्थिती बनी रहेगी सरकारी काम का आज में बाधा और विभागी सहयोग मिलने में कमी या दास्त और उत्साह में कमी के साथ ही सामान गायब होने या चोरी होने का अंदेशा भी बनता है सावधानी अप्रेक्षित है आज का दिन भाद्रपद मास सुक्लपक्ष चतुरदशी तिथी अनंत चतुरदशी के नाम से विख्यात है इस दिन भगवान विश्नु की पूजा अनंत भगवान के नाम से की जाती है जिसका ना कोई आदी है और ना ही कोई अन्त है इस पूजा का एक विशेस विधान है जिसके अंतरगत कपास के चौता धागे लेकर इसमें चौता गाठें लगाई जाती हैं प्रतेक गाठ लगाने में ओम नमो भगवते वासुदेवाय या ओम अननताय नमा का मंत्र जबते हुए गाठ लगाएं और उसे हल्दी में रंग करके पूरे बिधी विधान से पूरुस अपने दाहिने बाजू पर और इस्त्री अपने बाएं बाजू पर बाधें और भगवान श्री हरी की यथा सक्ति पूजा अर्चना करें नवेद अर्पित करें और प्रसाद सुरूप उसका सेवन करें इस दिन खाने में नमक का प्रयोग नहीं करना चाहिए मेश राशी के जात्कों के लिए स्वास संबंधी सावधानियों के साथ साथ कारे छेतर में भी उतार चड़ाव बना रहेगा आर्थिक इस्थिती अनकूल रहेगी और हर काम के प्रती निर्णे लेने का प्रतिशत कम रहेगा मानसिक अस्तर पर अनावस्चक चिंता, घवराहत, बेचैनी और कारे छेतर में निर्णे लेने की छमता परभावित हो सकती है मा के स्वास्त की चिंता और अपने सामान के प्रति सावधानी अपेक्चित है हाला कि साजेदारी लावदायक रहेगी मगर वित्तिय लेंदेन में परेशानी महसूस होगी विद्ध्यार्थियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा अपने स्वास्त के प्रति सचेत रहें और वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिश रासिक के जात्कों के लिए स्वास्संबंधी सावधानी रखनी चाहिए मौसम से होने वाले संक्रमण का अंदेशा बनता है हाला कि आय संबंधी मामलों में प्रयास जारी रहेगा बौधिक चमता में विद्धियोगी और सरकारी कामकाज में सफलता मिलेगी मगर ब्यावसाई का स्तर पर उतार चढ़ाव संभावित है कारेच्छत की निरंतरता प्रभावित हो सकती है हाला कि विभागी सहयोग बना रहेगा और कारेच्छत में प्रतियोगी भावना बिक्सित होगी खेक धंक से चलते हुए कामों में अचानक बाधा भी संभावित है आथिक लावाप के कारेच्छमता के उपर निर्भर करेगा वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा विद्व्याथियों को अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी प्रयास जारी रखें और धार में क्यात्रा का योग बनता है मित्वों रासिके जातियों के लिए बौधिक छमता का विकास होगा और कारेच्षर के प्रति सकारात्मा प्रेरणा बनी रहेगी अचानक आठिक लाव संभाव है आपके प्रयासों से सरकारी कामकाज और रूके हुए काम संपन्ध होंगे और किसी महिला के द्वारा लाव की संभावना भी बनती है मगर वित्तिय लेंदेन के साथ ही महतुपूर निर्णय लेने में सावधानी अपेक्षित है धार्मिक भावना बलवती होगी और आध्यात्मिक वेश्यों के प्रतिर उची बढ़ेगी विध्यात्यों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धों का पारिवारिक सुख सवार्द में बिद्धी होगी और वैवाहिक प्रस्ताव सफल रहेंगे करक राशिके जात्मों को स्वास संबंधि जटिलताओं के साथ साथ ब्यावसाइक साथ धानिया संबंधित मामलों में बाद बीबाद और कारियों में रुकावट के साथी साथ बीरोधियों से साजिस की संभावना और चोर चपेट लगने का संकेत भी मिलता है चंद्रमा आज आठमे भाव में राहू के नक्षत्र में चल रहे हैं वाहन सावधानी से चलाएं और वीपीद परिस्तितियों में धैर्यों और सायम के साथ कारिय छेत्र में लगे रहें हाला कि अधिकारियों की साकारात्मा प्रिणा मिलती रहेगी और आठिक फक्स मजबूत रहेगा विद्यात्यों के लिए आज का दिन सामन रहेगा प्रयास जारी रखे और आपसी सामन जस्त बनाए रखे सिंग रासी के जात्कों के लिए सामाजी प्रतिष्ठा बनी रहेगी और कारेच्छत में विकास और करमचारियों से सहयोग मिलता रहेगा सरकारी कामकाज पूरे होंगे आपका उर्जा, अस्तर और दिड़िच्छा सकती नई कारी ओजनाओं के लिए मदद करेंगे थार्थिक लाव अच्छा रहेगा मगर भ्रहम की इस्थिती आपके निर्णे छमता को प्रभावित कर सकती है सावधानी अपक्षित है, साजेदारी आज के लिए उचित नहीं होगी, विद्ध्याथियों को अध्यन अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी, प्रयास जारी रखें और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा अपने सामान के प्रती सचेत रहें और वाहन सावधानी से चलाएं करन्या राशिके जात्मों के लिए रचनात्मक रियाशिलता बनी रहेगी, आर्थिक लाव के नए आउसर मिलते जाएंगे और आत्मिश्वास मना रहेगा मगर हर काम करने के प्रती नकारात्मक बिचारों का पैदा होना, निर्णय लेने में उतार चड़ाव, आर्थिक लाव में कमी और मौसम संबंधी संक्रमन से होने वाले खतरों का संकेत मिलता है हाला कि साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और सरकारी कामकाज में सहयोग बना रहेगा नकारात्मक बिचारों से दूर रहें और विरोधियों से सावधानी अपेक्षित है विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें और स्वास संबंधिया और सक्सावधानी बनाए रखें तुला रासिके जात्कों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा सारीरिक वा मानसिक रूप से उर्जावान महसूस करेंगे और अजनात्मक प्रयासों में उचित दिसानिर्देश और सकारात्मक पेरणा मिलती रहेगी भविस की योजनाव के व्रति नीजी निवेश की प्रवरित्ती बनी रहेगी और किसी समारोह में सम्मानित किये जाएंगे मगर कारे छेतर में कूट नीतिक पहलूओं पर भी दिमाग केंद्रित होगा भरम की स्थिती के साथ आदम विश्वास प्रवावित होगा कार रियो जनाव में वाद विवाद को टालने की कोशिश करें हाला कि आर्थिक लाँ मन मותादिक मिलता रहेगा और साज्येदारी के प्रस्ताव लाँ दायक रहेंगे विद्ध्यात्यों को सिक्ष़प प्रव्योगिता में सफलता मिलेगी और प्रयासों का दौर सफलता दिलाने के लिए प्रेरित करेगा मगर स्वास संबंधी सावगानी रखनी चाहिए और मन में नकारात्मक विचारों के उठने का अंदेशा बनता है काम करने में उत्सा है और इच्छा सक्ती की कमी संभावित है हाला कि कारेशित की प्रतियोगी भावना बरकरा रहेगी और विरोधियों से भी लाव संभाव है विद्यातियों को सिक्छा प्रतियोगिता में सफलता मिल सकती है प्रयास जारी रखें नकारात्मक विचारों वाले व्रतियों से दूरी बना कर रखें और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा धनु राशिके जात्कों के लिए प्रबल दिठिच्छा सक्दी और आत्मश्वास बना रहेगा कारे शैली में सुधार और रचनात्मक सक्रियता हर कामें सफलता दिलाएगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और विभागी सहयोग बना रहेगा आर्थिक पक्ष मजबूत होगा और अतिरिक ताय के संसाजनों में बिध्धी होगी मगर अतियात्मिश्वास से पहल करने की प्रबृत्ती प्रबावित होगी चंद्रमा राहु के नक्षत में हैं प्रयासों में बल मिलेगा आधूरे पड़े काम पूरे होंगे और सामाजी प्रतिष्ठा में बिध्धी होगी साजेदारी के कारियों में लाव संभव है ग्रावसाई का नकूलता बनी रहेगी और संबंधित मामलों में यात्रा संभावित है मगर स्वास संबंधि सावधानी रखनी चाहिए विद्ध्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा उचित मारक दर्शन की प्रेरणा मिलती रहेगी मकर राशी के जात्र के आत्मिश्वास में विद्ध्ययोगी और रचनात्मक प्रयासों को बल मिलेगा अधिकारियों का सहयोग और सरकारी कामकाज में सफलता की उमीद बनती है प्रत्योगी भावना विक्षित होगी और नई कार्योजनाव में आपका उत्साह वाद्रिड हिच्छा सक्ती लाव दिलाएगी नीजी और घरेलू संसाधनों में व्रिद्धियोगी मगर राहु का नक्षत निरने लेने की छमता को प्रभावित कर सकता है आर्थिक मामलों में सावधानी अपक्षित है विद्ध्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा नीजी संबंधों में गलत पहमी और स्वास संबंधी आवसक सा साथ ही अपने सामान के प्रति सचेत रहें। कुमबरास्टी वाले जात्कों का आज का समय सावधानी भरा होना चाहिए। पराक्रम बढ़ा रहेगा प्रयासों में रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी। नई कारियों जनाव में आठिक लाव की मनो बृत्ती बनेगी। हलाकि कारेषःस में शाथन सत्ता वाधिकारियों का सहीयोग भी मिलता रहेगा। साजेदारी के कामों में लाव का संकेत मिलता है। मगर संबंधित, कामों में महत्पूर्ण और ठोस निरने सोच समझ कर लेना चाहिए, यात्रा या प्रवास की इत्थिती संभावित है, भाग वस कुछ रुके हुए काम संपन्ध होंगे, स्वास संबंधि सावधानी रखनी पड़ेगी और वाहन सावधानी से चलाएं, प्रयास जारी रखें और पारिवारिक सुख सोहाग में बिद्धी होगी, मीन राशी के जात्कों के लिए धन संबंधि मामलों में सुधार के साथ साथ खर्च की प्रवरित्ती भी वनी रहेगी, हाला कि रचनात्मक प्रयास और दिड़िच्छा सकती आज के दिन साथ दें साथी साथ कार्यों जनाव में जल्दवाजी उचित नहीं होगी, संतान संबंधि चिंता बढ़ सकती है, मगर विद्ध्यात्यों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा, प्रयास जारी रखें, जात्रा के दोरान वाहन सावधानी से चलाएं और अपने खर्चों को नियंत करने की कोशिश करें, आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवायर।